ये है indiauiux और आप देख रहे हैं न्यूज़ रिपोर्ट। दोस्तों, indiauiux के न्यूज़ रिपोर्ट में आपका स्वागत है। सबसे पहली न्यूज़ है गूगल से। गूगल ने लॉन्च किया है अपना नया जॉब ऐप जिसका नाम है Kormo Jobs, जिसमें आप नौकरी ढूंढ सकते हो। फिलहाल तो इसमें ज़्यादातर एंट्री लेवल जॉब्स अवेलेबल हैं। ये ऐप पहले लॉन्च हुआ था बांग्लादेश में 2018 में, उसके बाद इसको इंडोनेशिया में लॉन्च किया गया था। अब ये अवेलेबल है इंडिया में। इसमें IT and non IT दोनों तरह के जॉब्स आपको मिलेंगे। बड़ी बड़ी कंपनीज है जैसे कि जोमैटो, डुंजो, इन्होंने टाइप किया है गूगल के साथ अपनी नौकरी यहाँ पे प्लेसमेंट करने के लिए। गूगल के इस नए Kormo Job ऐप में आपको कम से कम 20 लाख से भी ज़्यादा वेरीफाइड जॉब्स मिलेंगे। अगर आप एक डिज़ाइनर हो या डेवलपर हो तो रेगुलर बेस में आपको अपडेट रहना होगा इस ऐप के साथ। इसमें नए नए जॉब्स ऐड होते रहते हैं। ये ऐप डाउनलोड करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगली न्यूज़ है Saleforce से। Saleforce ने कहा है कि उनके एम्प्लॉय 2021 तक Work from Home कर सकते हैं। पहले Saleforce ने दिसंबर 2020 तक ही Work from Home के लिए कहा था, बट कोरोना के चलते ये तारीख जुलाई 2021 तक बढ़ाने का फैसला लिया गया है। इसके साथ ही अगर उनके एम्प्लॉय कोई पेरेंट्स है यानी जिनके बच्चे हैं तो वो अगस्त 2021 के आगे भी घर बैठकर काम कर सकते हैं, ऐसा Saleforce ने कहा है। Saleforce ने हर एम्प्लॉय को 20 से पच्चीस हज़ार तक का अलाउंस देने का भी अनाउंस किया है, ताकि एम्प्लॉयज़ जो है वो अपने ऑफिस के सप्लाईज या स्टेशनरी के लिए उस पैसे को इस्तेमाल कर सके। आपको Saleforce का ये कदम कैसे लगा कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं। अगली न्यूज़ है Facebook से। अगर आप Facebook यूज़ करते हैं तो आपने Facebook का नया web design देखा होगा। Facebook ने अपने नए वेबसाइट को क्लीन लुक देने की कोशिश की है, इसीलिए Facebook ने कहा है कि सितंबर से उनका जो पुराना क्लासिक Facebook का पेज है वो अभी नहीं दिखाई देगा। नए design में Facebook ने काफ़ी ज़्यादा वाइट स्पेस यूज़ किया है, साथ ही साथ इसमें डार्क मोड ऑप्शन भी अवेलेबल है। मेन फीचर्स जैसे कि Facebook watch, market place, gaming sections को प्रोमिनेंटली दिखाने की कोशिश की गई है। आपको ये design कैसा लगा कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। अगली न्यूज़ है जापान से। टोक्यो की कंपनी है NEC Corporation और उसके साथ परसोल करियर कॉर्पोरेशन लिमिटेड, इन्होंने अनाउंस किया है कि वो डायरेक्ट रिक्रूटिंग सर्विस शुरू कर रहे हैं। खास करके इंडिया से IT engineers वो हायर करना चाहते हैं। जापान की बड़ी बड़ी कंपनी जैसे कि जीएमओ इंटरनेट और वायर्ड बीन्स कंपनी लिमिटेड, ये भी है बहुत सारे रिक्रूट करने वाली है। जापान में IT skills वाले इंजीनियर्स के शॉर्टेज के चलते जापान जो है ये कदम उठा रहा है। उनके हिसाब से 2030 तक करीब 8 लाख इंजीनियर्स वो हायर करने का सोच रही है, इसीलिए इंडिया के IT engineers को टारगेट किया जा रहा है। हायरिंग के लिए NEC Corporation blockchain technology का इस्तेमाल करने वाली है। अगर आप भी जापान जाकर जॉब करने की सोच रहे हैं तो लिंक्डइन पर अपना प्रोफेशनल प्रोफाइल अपडेट कर दें। ये प्रोसेस कब शुरू होगा, रिक्रूटमेंट कैसे शुरू होगा, ये मैं अपने आने वाले वीडियोस में जरूर बताऊंगा।
अगली न्यूज़ है एडोबे से। बहुत सारे डिज़ाइनर ने शिकायत की है कि जब से उन्होंने Adobe Lightroom का iOS app का 5.4.0 अपडेट किया है, तब से उनके सारे इमेजेस और प्रेजेंट्स है वो परमानेंटली डिलीट हो गए हैं। एडोबे को ये बात पता चली जब एक यूज़र मोहम्मद अलिफ एकनूर ने फोटोशॉप के फीडबैक फॉरम पे पोस्ट किया था कि उसके सारे इमेजेस अचानक से गायब हो गए हैं। इसी के साथ और एक यूज़र कैनन फ्लॉइड के 8000 से भी ज़्यादा इमेजेस डिलीट हो गए हैं। एडोबे ने यह देखा और जल्द से जल्द इस बग को ठीक किया गया है। Lightroom के नए वर्जन 5.4.1 में इमेजेस अब डिलीट नहीं होंगे, ये बग ठीक कर दिया गया है, पर जिनके इमेजेस डिलीट हो गए हैं वो उसे रिस्टोर नहीं कर सकते। अगली न्यूज़ है Kotlin की। Kotlin का नया वर्जन 1.4 आ गया है जो एंड्रॉयड ऐप development के काम आता है। एंड्रॉयड ऐप डेवलप करने के अलावा इसे सर्वर साइड development में भी इस्तेमाल किया जा रहा है। इस नए वर्जन में डीबग टूल विंडो में आपको कोरूटीन डीबग टैब मिलेगा। ये काफ़ी नया फीचर है जिसे कोरूटीन स्टेट रियल टाइम में आप चेक कर सकते हैं। ये काफ़ी फीजिबल ऑप्शन है। साथ ही साथ ऑटो कंप्लीट सजेशन का परफॉर्मेंस भी इंप्रूव किया गया है, जिसके लिए आपको इंटेलिजे आइडिया 2020 और एंड्रॉयड स्टूडियो 4.1 प्लस की ज़रूरत होगी। जावा वर्चुअल मशीन है या जावास्क्रिप्ट बैकएंड भी आपको Kotlin 1.4 में अल्फा वर्जन में देखने को मिलेगा। अगर आपको Kotlin के नए वर्जन के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चेक कर सकते हैं। अगली न्यूज़ है गूगल से, जो एक गुड न्यूज़ है। अगर आप एक एंड्रॉयड डेवलपर हो और आपका कोई भी ऐप प्ले स्टोर पर रन हो रहा है और आप इन एड्स के जरिए उसके थ्रू पैसे कमा रहे हो तो यह न्यूज़ आपके लिए है। गूगल ने लॉन्च किया है AdMob ऐप, जो आपको आपकी अर्निंग्स की समरी देगा। इस ऐप में आप देख सकते हो कि आपकी एस्टिमेटेड अर्निंग कितनी हुई है, इंप्रेशंस कितने आए हैं, आपका ऐप कैसे परफॉर्म कर रहा है, यूज़र के इंसाइट्स और trends क्या चल रहे हैं, आपकी अर्निंग्स और पेमेंट्स आप कंप्लीटली यहाँ पे चेक कर सकते हो। ये ऐप अभी भी डेवलपर मोड में ही है, बट आप इसे डाउनलोड करके इस्तेमाल कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगली न्यूज़ है Upwork से। Upwork ने अपने Upwork 2020 फ्यूचर वर्कफोर्स रिपोर्ट में कहा है कि कोरोना वायरस के चलते रिमोट वर्क और फ्रीलांसिंग वर्क काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और बहुत सारे फ्रीलांसर्स ने उनके वेबसाइट पर रजिस्टर भी किया है और वो काम भी कर रहे हैं। जो सबसे ज़्यादा डिमांडिंग स्किल्स और trends देखा जा रहा है Upwork में वो है क्रिएटिव और डिजाइनिंग, जो है करीब 58%। देन आता है राइटिंग यानी कंटेंट राइटिंग या ब्लॉग राइटिंग, जो करीब करीब 58% आ रहा है। उसके बाद वेब, मोबाइल और सॉफ्टवेयर development जो 51% है, और उसके बाद मार्केटिंग की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है जो करीब 46% है। बड़ी बड़ी कंपनीज भी अभी फ्रीलांसर की तलाश कर रही है और रिमोट वर्क करवाने में इंटरेस्ट दिखा रही है ताकि पैसे भी बचे और काम भी हो जाए। अगर आप भी Upwork में रजिस्टर्ड हो और आप फ्रीलांसिंग का काम करते हो तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप भी डिजाइनिंग और development इंडस्ट्री के न्यूज़, trends और टेक्नोलॉजीज के बारे में अपडेट रहना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें ताकि ऐसे वीडियोस मैं और आपके लिए लाता रहूं। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।